हेलो फ्रेंड्स, UltiMate Gyan में आपका स्वागत है और आज हम जानेंगे भगवान शिव को प्रसन्न करने के उपाय सभी राशियों के अनुसार। दोस्तों, सभी देवताओं में भगवान शिव एक ऐसे देवता हैं जो अपने भक्तों की पूजा पाठ से बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, इसलिए उन्हें भोलेनाथ भी कहा गया है। और यही कारण था कि असुर भी वरदान प्राप्त करने के लिए भगवान शिव की तपस्या किया करते थे और उनसे मनचाहा वरदान प्राप्त कर लेते थे। आज हम आपको यहाँ पर राशि अनुसार शिव पूजन के बारे में बताएंगे कि सभी राशियों के अनुसार आप shiv जी को kaise प्रसन्न कर सकते हैं। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि के बारे में। इस राशि का स्वामी मंगल होता है और मंगल का पूजन शिवलिंग रूप में ही किया जाता है। इस राशि के लोग शिवलिंग पर कच्चा दूध और दही अर्पित करें, साथ ही भोलेनाथ को धतूरा भी अर्पित करें, कपूर जलाकर भगवान की आरती करें। ऐसा करने से भोलेनाथ की विशेष कृपा आप पर बनी रहेगी। आइए बात करते हैं अब वृषभ। वृष राशि के लोग किसी भी दिन शिव मंदिर में जाएं और भगवान शिव को गन्ने का रस से स्नान कराएं। इसके बाद मोगरे का इत्र शिवलिंग पर अर्पित करें। अंत में भगवान शिव को मिठाई का भोग लगाएं और आरती करें। ऐसा करने से आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी। मिथुन, आप स्फटिक के शिवलिंग की पूजा करेंगे तो श्रेष्ठ रहेगा। यदि स्फटिक का शिवलिंग उपलब्ध नहीं हो तो किसी अन्य शिवलिंग का पूजन किया जा सकता है। मिथुन राशि के लोग लाल गुलाल, कुमकुम, चंदन, इत्र आदि से शिवलिंग का अभिषेक करें। आक के फूल अर्पित करें, मीठा भोग लगाकर आरती करें। ऐसा करने से भगवान शिव आप पर शीघ्र प्रसन्न होंगे और आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी। कर्क राशि, इन लोगों को अष्टगंध एवं चंदन से शिवजी का अभिषेक करना चाहिए। बैर एवं आटे से बनी रोटी का भोग लगाकर शिवलिंग का पूजन करें। शिवलिंग पर प्रतिदिन कच्चा दूध अर्पित करें और साथ ही जल चढ़ाएं। ऐसा करने से आप पर शिव जी की कृपा बनी रहेगी। सिंह राशि, इस राशि के लोगों को फलों के रस और पानी में शक्कर घोलकर शिवजी का अभिषेक करना चाहिए। साथ ही शिवजी को आंकड़े के पुष्प अर्पित करें, मिठाई का भोग लगाएं, पुष्प के साथ बेलपत्र भी अर्पित करें। ऐसा करने से सिंह राशि वालों पर शिव जी का विशेष कृपा बनेगी और आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी। कन्या, आप महादेव को बैर, धतूरा, भांग, आंकड़े के फूल अर्पित करें और साथ में बेलपत्र पर रखकर नैवेद्य अर्पित करें। अंत में कपूर मिश्री जल से अभिषेक कराएं। शिवजी के पूजन के बाद आदि परिक्रमा अवश्य करें। ऐसा करने पर बहुत ही जल्द शुभ फल प्राप्त होंगे और आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। अब बात करते हैं तुला राशि के बारे में। तुला राशि के लोग जल में तरह-तरह के फूल डालकर उस जल से शिव जी का अभिषेक कर सकते हैं। इसके बाद बेलपत्र, मोगरा, गुलाब, चावल, चंदन आदि भोलेनाथ को अर्पित करें। अंत में आरती करें। ऐसा करने से भगवान शिव जल्दी ही प्रसन्न होंगे और आपकी मनोकामना शीघ्र पूरी होगी। वृश्चिक, इस राशि को शुद्ध जल से इन लोगों को शुद्ध जल से शिवलिंग का अभिषेक करना चाहिए। शहद घी से स्नान कराने के पश्चात पुनः जल से स्नान कराएं एवं पूजन कर आरती करें। लाल रंग के पुष्प अर्पित करें। पूजन के बाद मसूर की दाल का दान करें। ऐसा करने से शिव जी की कृपा आप पे बनी रहेगी। धनु, धनु राशि के लोग भात, जिसे हम चावल भी कहते हैं, शिवलिंग का श्रृंगार कर सकते हैं। पहले चावल को पका ले, इसके बाद पके हुए चावल को ठंडा करके शिवलिंग का श्रृंगार करें। सूखे मेवे का भोग लगाएं, बेलपत्र, गुलाब आदि अर्पित करें और उसके बाद आरती करें। ऐसा करने से धनु राशि वालों पर शिव जी की विशेष कृपा आएगी। मकर, आप गेहूं से शिवलिंग को ढककर विधिवत पूजन करें। पूजन आरती पूर्ण होने के बाद गेहूं का दान जरूरतमंद लोगों को कर दें। इस उपाय से आपकी सभी समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। आइए अब बात करते हैं कुंभ। कुंभ राशि, इन लोगों को ये उपाय करना चाहिए। सफेद काले तिल को मिलाकर किसी ऐसे शिवलिंग पर चढ़ाएं जो एकांत स्थान में स्थित हो। जल में तिल डालकर शिवलिंग को अच्छे से स्नान कराएं। इसके बाद काले सफेद तिल अर्पित करें। पूजन के बाद आरती करें। ऐसा करने से कुंभ राशि वालों पर विशेष कृपा शिव जी की द्वारा बनी रहेगी। मीन राशि, इस राशि के लोगों को रात में पीपल के नीचे बैठकर शिवलिंग का पूजन करना चाहिए। इस समय में ओम नमः शिवाय का 35 बार उच्चारण कर बेलपत्र चढ़ाएं और आरती करें। शिवलिंग पर चने की दाल चढ़ाएं और पूजन के बाद इनका दान करें। ऐसा करने से शिव जी की कृपा आप पर बनी रहेगी। तो दोस्तों, आज हमने बात की कि कैसे हम शिव जी को प्रसन्न कर सकते हैं। आप अपनी राशि के अनुसार दिए गए उपायों को अपनाकर अपनी मनोकामना शीघ्र पूरी कर सकते हैं। आपको ये जानकारी कैसी लगी, अपने कमेंट्स जरूर शेयर करें and please subscribe to our channel. Thanks.